श्रीजीत बार बार फोन कर रहा था, पर अवनी फोन नहीं उठा रही थी। शादी के समय बहुत सीधी सादी सी दिखने वाली अवनी शादी के बाद बात बात में तुनक जाती थी और मुंह फुलाकर बैठ जाती थी। और नहीं तो लोकल मायका था, जब चाहे मायका चली जाती थी। घर में सास अनुपमा जी से पूछती भी नहीं थी। अवनी और श्रीजीत की अभी छह महीने पहले ही शादी हुई है। जब अनुपमा और उनके पति नीरज और श्रीजीत पहली बार अवनी को देखने गए थे तो अवनी बहुत सभ्य, सुशील, सरल और शांत दिखी थी, हंसती मुस्कुराती थी। लेकिन एक बार की मुलाकात में आप किसी को कुछ नहीं कह सकते। पहली नज़र में ही सबको पसंद आ गई थी सबको अवनी। उसके बाद श्रीजीत ने कहा, मैं अभी शादी नहीं करूंगा, मैं उससे दो तीन बार और मिलना चाहता हूँ, तब ही तय करूंगा। श्रीजीत ने अवनी के साथ सामने ये प्रस्ताव रखा तो वो बात मान गई। तीन चार बार मुलाकातों के बाद श्रीजीत ने हामी भर दी शादी के लिए। पहले सगाई हुई, फिर दो महीने बाद शादी हो गई। शादी के दो महीने तक तो सब ठीक था, लेकिन उसके बाद अवनी कोई ना कोई डिमांड करने लगी। दरअसल अवनी एक साधारण परिवार से थी, दो बहन और एक भाई थे। पिताजी एक प्राइवेट कंपनी में पचास हजार की नौकरी करते थे। रहने सहन बिल्कुल साधारण था। तीन तीन बच्चों की परवरिश, पढ़ाई लिखाई आज के समय में इतनी कम तनख्वाह में मुश्किल होता है। बस घर उनका अपना था पुश्तैनी। अवनी ने भी किसी तरह जोड़ तोड़ करके छोटे से कॉलेज में एमबीए कर लिया था। अवनी ने पापा तो ठीक थे, पर माँ गांव की अखड़ थी। घर में अवनी की दादी रहती थी। अवनी देखने सुनने में अच्छी थी और अनुपमा और नीरज की तरफ से दहेज वगैरह की कोई मांग नहीं थी, तो शादी के लिए अवनी को पसंद कर लिया। इधर श्रीजीत इंजीनियर था और अच्छी नौकरी पर था। घर में नवीन जी का बिजनेस था, बहुत तो नहीं था फिर भी अच्छा था। श्रीजीत की एक बहन थी जो दिल्ली में नौकरी करती थी। अवनी जब शादी होकर घर आई तो घर का रहन सहन देखकर उसे लगा घर में बहुत पैसा है, चाहे जो मांग लो। शादी के बाद एक दिन अनुपमा ने कही, बेटा अवनी, यहाँ हम समाज के बीच में रहते हैं, यहाँ जीन्स मत पहनना, बाकी जब श्रीजीत के साथ कहीं जाओ तो पहन सकती हो।
तो अवनी ने तपाक से जवाब दिया था अपनी सास को, अपने घर में तो मैं पहनती हूँ, यहाँ पर मेरे कपड़े पहनने पर भी आज़ादी नहीं है क्या? अनुपमा जी हैरान रह गई। सीधी सादी सी दिखने वाली अवनी ने कैसे तड़ाक से जवाब दे दिया। अवनी की शादी के छह महीने बाद अवनी के ताऊजी के लड़के की शादी पड़ी थी। इस शादी में पहनने के लिए अवनी साढ़े तीन लाख के हार की डिमांड कर रही थी श्रीजीत से। श्रीजीत बोला, मैं एकदम से इतना पैसा नहीं खर्च कर सकता। अवनी बोली, इतना कमाते हो, एक चार लाख का हार नहीं दिला सकते? कमाता हूँ तो क्या पैसे को सोच समझकर खर्च किया जाता है? और फिर कौन सा तुम्हारे सगे भाई की शादी है? ताऊजी के लड़के की है। और तुम्ही ने बताया था कि ताऊजी से हम लोगों की ज़्यादा बनती नहीं है। और अभी पिछले महीने करवा चौथ निकला है, उसमें तुम्हें एक लाख दस हज़ार का कान के इयररिंग्स दिलाई थी और मम्मी ने भी गले की सोने की चेन दी थी। अरे अभी रुको, एकदम से तो सब कुछ नहीं खरीदा जा सकता। अरे तो घर में पापा से पैसे मांग लो ना, अवनी ने बोला। नहीं, मैं पापा से पैसे नहीं मांगूंगा। मैं तुम्हारी बीवी हूँ, तुम मुझे खुश नहीं रखना चाहते। क्या केवल जेवर से ही खुश होगी? श्रीजीत ने बोला। बस इसी बात पर दोनों में बहस इतनी बढ़ गई कि तू तू मैं मैं होने लगी और अवनी मायके में आकर बैठ गई। असल में अवनी की तीन मौसेरी बहन थी और दो मामा की बेटियां थी। सबके सामने अपने ससुराल का रौफ दिखाती थी कि श्रीजीत की इतनी अच्छी सैलरी है और हमारा ससुराल भी अच्छा पैसे वाला है। क्योंकि अवनी एक साधारण से परिवार से थी और उसको घर में सब कुछ बहुत ज़्यादा लग रहा था। सोचती थी चाहे जो मांगो सब मिल जाएगा। श्रीजीत बार बार फोन कर रहा था अवनी को, पर वो उठा ही नहीं रही थी। फिर श्रीजीत ने मम्मी को फोन किया कि अवनी की मम्मी से बात करो, ऐसे ऐसे बात है। अनुपमा ने अवनी की मम्मी को फोन लगाया और शिकायत की अवनी की, तो अवनी अवनी की मम्मी बोलने लगी, इतनी अच्छी लड़की है हमारी और आप लोग ठीक से नहीं रखते। अरे प्यार से बेटी की तरह रखेंगे। श्रीजीत जी तो हमेशा लड़ाई करते हैं मेरी बेटी से।
अनुपमा जी बोली, बिना मतलब के लड़ाई झगड़ा होता रहता है, ऐसे थोड़ी ही होता है। अब ताऊ के लड़के की शादी है तो चार लाख का हार दिला दो। बहू है, घर की इकलौती है, ये भी नहीं कर सकती क्या? अवनी की मम्मी बोली, अरे इकलौती बहू है तो क्या वो जो भी डिमांड करे बस मान जाए? अनुपमा ने फोन बंद कर दिया। अरे ये तो फुहड़ औरत है, इससे तो बात करना ही बेकार है। अवनी की मम्मी की और अवनी की सास की बातें वहां बैठी अवनी की दादी सुन रही थी। वो बोल पड़ी,
क्यों री बहुरिया, तू अपनी बेटी को ससुराल में बसने ना देगी का? बेटी कुछ गलत करती है तो उसे समझाने के बजाय तू और बढ़ावा देती है उसे। कुछ माएँ खुद ही बेटिया का घर बर्बाद कर देती है। अरे अभी शादी के दिन ही कितने हुए हैं, अच्छे लोग हैं, बिना दान दहेज के शादी हो गई। अभी दूसरे जगह करती तो पसीने छूट जाते। अरे जरा ससुराल में रहने दो, ससुराल वालों का दिल जीतने दे अवनी को, ससुराल में अपना जगह बनाने दे। अरे तू तो कुछ नू समझती, सब बर्बाद कर देगी।
अपनी बहू को डांटने के बाद अवनी की तरफ मुखातिब हुई दादी, ये क्या है अवनी, रोज रोज मायके आकर बैठ जाती है।
बेटा अभी तेरी नई नई शादी हुई है, वहाँ रहेगी तभी तो ससुराल के लोगों को अच्छे से समझ पाएगी। ससुराल में इज्जत पाने के लिए, अपनी जगह बनाने के लिए खुद को प्रयास करना पड़ता है बेटा। सास भी तो माँ होती है, माँ डांट दे तो कुछ नहीं, सास कुछ कह दे तो मुंह फुलाकर बैठ जाना, ऐसे थोड़ी ही होता है। हम लोगों ने तो अपनी सास ससुर की कितनी बातें सुनी है, तो क्या ससुराल छोड़कर क्या भाग आती थी? क्या हुआ अगर अभी हार नहीं दिलवाया तो? उस घर की अकेली बहू है तू, सब कुछ तेरा ही है। बेटा प्यार से रह, बड़ों का आदर कर, और पति को भी अभी समझने में वक्त लगेगा। अभी वक्त ही कितना हुआ है शादी को। देख मेरी बात मान और बात कर श्रीजीत से। मैं देख रही थी वो बार बार फोन कर रहा था तुम्हें।
नाराजगी दूर कर, इस तरह से रिश्ते में करवाहट ना भर। सुन रही है कि नहीं मेरी बात अवनी?
हाँ दादी, सुन रही हूँ।
तेरी माँ तो तुझे ससुराल में बसने ना देगी, उल्टी सीधी पट्टी पराती है। बेटा तू पढ़ी लिखी है, अपने दिमाग से काम ले, इस तरह अपना घर बर्बाद ना कर। रिश्तों को संभाला जाता है, सहेजा जाता है, वक्त दिया जाता है, तभी रिश्ते मजबूत बनते हैं और अपनी जगह भी मजबूत होती है ससुराल में। ऐसे ही नहीं एक अपरिचित परिवार अपना हो जाता है बेटा। जा बेटा जा, श्रीजीत को फोन कर।
दादी की बात मानकर अवनी ने श्रीजित को फोन लगाया। Hello Srijit, I am sorry, चलो अच्छा बाद में कभी हार ले लेंगे। तुम कब आ रहे हो शादी में? मैं एक दिन पहले आ जाऊंगा। आज शादी में दोनों खूब हंसी खुशी से झूम रहे थे और मस्ती कर रहे थे। श्रीजित ने भी कोई पुरानी बात ना छेड़कर शादी का लुत्फ उठाया।